वारानसी में हाल ही में शाक भाजी प्रदर्शनी का आयोजन हुआ था जहां सीएम योगी आधितेनाद भी पहुँझे इस दोरान सीएम योगी हाथ में पपीते को लिए नजर आए दरसल पुर्वांचल यूपी के किसान इन दिनों अलग अलग तरह की बागवानी कर रही है किसान केले की G9 किस्म और पपीते की रेड लेडी किस्म की खेती से खूब मुनाफ़ा कमा रही है G9 प्रजादी का केला है G9 प्रजादी के केले की खाशियत यह है कि इसकी जो मिठास है और इसका जो टेक्शर है वो बहुत अच्छा होता है साथ में इसकी उत्पादक्ता ही बहुत ज़्यादा है एक किसान को एक हेक्टर में 7-8 रुपया की नेट इंकम होती है किसानों को रेड लेडी किस्म के पपीते की खेती से भी बढ़िया मुनाफ़ा हो रहा है यह साइस में बढ़ा होता है और खाने में भी ज़्यादा स्वादिस्ट है इसलिए किसानों को रेड लेडी किस्म के पपीते का अच्छा दाम मिल रहा है इसमें कौन सी विराइटी खास है जुसको किसान सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगरे रहे हैं? परचलित और अच्छी बरायटी है जिसका उत्ताइण किया जाता है उसमें जो फल है फल का साइज आप जैसे देख रहे है अच्छा होता है इसका रंग जो है ऐसा होता है कि देखने में बहुत लुभावना होता है और मार्केटिंग के लिए बहुत जो quality का product है ये quality product है पपीते की रेड लेडी किस्म का बीच सरकार द्वारा मानेता प्राप प्रतिस्टिट बीच की दुकानों पर उपलब्ध है अब अगर आप Red Lady किस्म के पपीते की खेती करने की सोच रहे हैं तो बता दे की Red Lady किस्म के पपीते के बीज सवा से डेलर लाग रुपए प्रती किलो तक मिलते हैं अब आपको बताते हैं कि केले की G9 किस्म की खेती के लिए पौधा कहां से खरीदें लखनों के उद्ध्यान विभाग के कल्चर लैप से किसान G9 किस्म के केले का पौधा खरीज सकते हैं इस पौधे की कीमत 15 से लेकर 17 रुपे तक होती है खेती किसानी से जुड़ी ऐसे ही जानकारे बड़े वीडियोस के लिए देखते रहें किसान तक